प्रिय विद्यार्थियों, आज की क्लास में हम बेसलाइन टेस्ट की बात करेंगे और बेसलाइन टेस्ट में कौन-कौन से प्रश्न पूछे जा सकते हैं उनकी बात करेंगे। कक्षा आठ के विज्ञान विषय के बेसलाइन की टेस्ट की हम चर्चा करेंगे। बहुत बढ़िया प्रश्न हम लेकर के आए हैं आप लोगों के लिए, तो इन प्रश्नों को आप लोग याद करें। ये प्रश्न जो हैं वो हर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। देखिए, पहला प्रश्न आप लोगों के लिए है कि फसल किसे कहते हैं, तो आप लोग याद करके लाएंगे फसल किसे कहते हैं। आप सब जानते हैं कि जब एक ही प्रकार के पौधे बड़े पैमाने पर किसी क्षेत्र में उगाए जाते हैं तो इनको हम क्या कहते हैं भाई, फसल कहते हैं। तो पहला प्रश्न आप लोग तैयार करके लाएंगे। दूसरा, खरीफ की फसल एवं रबी की फसल किसे कहते हैं, उदाहरण आप लोगों को बताने हैं। मैंने आपको बता दिया है, बहुत बढ़िया इसको, तो आप लोग पिछली क्लास में से इसके आंसर ढूंढ सकते हैं। तीसरा प्रश्न क्या है, खाद एवं उर्वरक में क्या अंतर है, what is difference between manure and fertiliser. तो ये भी आप लोगों से बढ़िया प्रश्न पूछा जा सकता है, बढ़िया प्रश्न है, आप लोग भी इनको भी इसको भी याद करें। फिर खरपतवार से आप क्या समझते हैं और इस खरपतवार नासी से आप क्या समझते हैं, ये छठा प्रश्न आप लोग याद करके लाएं। ठीक है, अब बढ़िया प्रश्न है कि निम्नलिखित कृषि औजारों के कार्य लिखिए। ये कार्य आप लोग याद करके लाएंगे कौन सा कृषि का औजार क्या काम में आता है। जैसे कल्टीवेटर है, ये किस काम में आता है, ये आपको लिखना है। हार्वेस्टर किस काम में आता है, ये आपको लिखना है। कुदाली किस काम में आती है, यह आपको लिखना है। सीड ड्रिल किस काम में आता है, यह आपको लिखना है। कॉम्बाइन मशीन किस काम में आती है, यह आपको लिखना है। तो छह प्रश्न बहुत बढ़िया हैं, इनको आप याद करें। घर पे अगर याद करेंगे, समझ समझ करके याद करेंगे, मम्मी पापा को बताएंगे, तो ये जल्दी याद होते हैं। फिर सिंचाई किसे कहते हैं, सातवां प्रश्न है, सिंचाई किसे कहते हैं, तो आप लोग इसको भी याद करके आए। सिंचाई किसे कहते हैं कि बार बार जो अपन किसी निश्चित समय अंतराल के बाद हम जब फसलों में पानी देते हैं ना, तो उसको हम क्या कहते हैं भाई, सिंचाई कहते हैं। सिंचाई के साधन कौन-कौन से हैं, परंपरागत साधन और आधुनिक साधन। परंपरागत साधन कौन-कौन से हैं मैंने बताया था आपको, ये भी पूछा जा सकता है। परंपरागत साधन हैं जैसे मान लो रहट है, ढेकली है, चर चरस है और चेन पंप है, ये सब क्या हैं, सिंचाई के परंपरागत साधन हैं। आधुनिक साधन कौन-कौन से हैं, स्प्रिंकलर सिस्टम, ड्रिप सिंचाई, ड्रिप सिस्टम यानी कि बूंद बूंद सिंचाई और फव्वारा सिंचाई जो है वो आधुनिक साधनों में आते हैं। तो ये भी प्रश्न आप लोगों से पूछा जा सकता है। फिर अगला बहुत बढ़िया प्रश्न है, वर्मी कंपोस्ट से आप क्या समझते हैं। वर्मी कंपोस्ट जिसको हिंदी में कहते हैं केंचुआ खाद, केंचुआ खाद से आप क्या समझते हैं और ये खेती के लिए किस प्रकार उपयोगी है, खेती में ये ज़्यादा उपयोगी क्यों है, क्यों लोग केंचुए खाद का या वर्मी कंपोस्ट का उपयोग कर रहे हैं, तो ये प्रश्न भी हर एग्जाम में पूछा जाता है। नौवां प्रश्न है आप लोगों का कि साइलो क्या होता है। साइलो क्या होता है बताया था ना मैंने आपको पिछली क्लास में कि जब हम फसल की कटाई कर लेते हैं और कटाई करने के बाद जब इनको बड़े बड़े भंडार घरों में रखा जाता है, बड़े स्थानों में रखा जाता है, तो उन बड़े बड़े भंडार घरों को क्या कहते हैं भाई? साइलो कहते हैं। फिर दसवां प्रश्न है आप लोगों के सामने, मिश्रित कृषि से आप क्या समझते हैं? मिश्रित कृषि क्या होती है? ये भी बच्चों बहुत बढ़िया प्रश्न है, तो आप लोग ध्यान में रखें। मैंने बताया था आपको कि जब खेती के साथ साथ पशुपालन भी किया जाता है, जब कृषि के साथ साथ दो चीज़ें होगी, मिश्रित तो जब भी होगा ना, एक तो पशुपालन, एक तो क्या है भाई पशुपालन, और दूसरा कौन सा है, पशुपालन के साथ साथ खेती कर लें तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे भाई मिश्रित कृषि कहेंगे। सूक्ष्म जीव किसे कहते हैं? ये तो सबको आता ही होगा कि ऐसे जीव जिनको हम नग्न आंखों से, नेक्ड आइज से देख नहीं पाते हैं, उनको हम क्या कहते हैं भाई, सूक्ष्म जीव कहते हैं। फिर अगला प्रश्न है, सूक्ष्म जीवों को मुख्यतः कितने वर्गों में बांटा गया है? बहुत सारे वर्ग हैं, लेकिन आपकी बुक के हिसाब से चार वर्ग आप लोग ध्यान में रखें, इनमें इनको बांटा गया है। फिर अगला प्रश्न है, वायरस या विषाणु क्या होते हैं? वायरस का चित्र भी आप लोगों को बनाना है। वायरस या विषाणु क्या होते हैं ये आप लोग याद करके लाएंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट और देखिए, प्रश्न नंबर तेरहवां आप लोगों को बता दिया है, लेकिन यहाँ पर भी मैंने वापस तेरहवां लिख दिया है, फिर भी आप देख लो इन प्रश्नों को कि क्वेश्चन नंबर जो तेरहवां प्रश्न या फोर्टीन नंबर का जो प्रश्न है वह यह है कि दही में कौन सा जीवाणु पाया जाता है। आप लोगों को पता है दही में भी छोटे छोटे सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं जो, जो हमारे लिए लाभदायक होते हैं। तो जीवाणु पाया जाता है, पहली बात तो ये कौन सा जीवाणु पाया जाता है, लैक्टोबैसिलस। तो ये भी आप लोग याद करके आए। फिर बहुत बढ़िया प्रश्न एक और, एंटीबायोटिक किसे कहते हैं? एंटीबायोटिक किसे कहते हैं? तो ऐसी औषधियाँ जो सूक्ष्म जीवों की को नष्ट करती हैं या उनकी वृद्धि को रोकती हैं, उन्हें एंटीबायोटिक कहते हैं। सुन लिया ध्यान से आप लोगों ने, ऐसी औषधियाँ जो सूक्ष्म जीवों, मुख्यतः जीवाणुओं की वृद्धि को रोकती हैं, सूक्ष्म जीवों की या तो वृद्धि को रोकें या फिर किसको रोकें भाई, उनको नष्ट कर दें, रोकें क्या नष्ट ही कर दें, तो उनको हम क्या कहते हैं, एंटीबायोटिक कहते हैं। कौन कौन सी है एंटीबायोटिक? चार उदाहरण आपको बताने हैं। अगला प्रश्न है कि चार एंटीबायोटिक्स के नाम लिखिए। तो पेनिसिलिन है, स्ट्रेप्टोमाइसिन है, टेट्रासाइक्लिन है, ये क्या है भाई, एंटीबायोटिक्स के एग्जाम्पल्स हैं, तो आप इन्हें भी याद रखें। अगला प्रश्न सोलहवां नंबर का प्रश्न है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने उन्नीस सौ उनतीस में कौन सी एंटीबायोटिक औषधि की खोज की थी? सोलहवां प्रश्न क्या है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने उन्नीस सौ उनतीस में कौन सी एंटीबायोटिक औषधि की खोज की थी? तो आंसर आपका हो जाएगा भाई कौन सा, पेनिसिलिन की खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। वैक्सीन या टीके में क्या होता है? आप लोगों से पूछे, दवा होती है, कोई सूंठ होती है, एक अजवाइन होती है, क्या होता है वैक्सीन या टीके में, कौन सी औषधि होती है कि क्या होता है, ये आप लोगों से पूछिए। या कोई सूक्ष्म जीवी होता है, ये आप लोगों से पूछा जा सकता है। बहुत बढ़िया प्रश्न है। तो सत्रहवें नंबर का प्रश्न आप लोग ध्यान में रखें, क्या होता है बताया हुआ है आप लोगों को वैक्सीन में क्या होता है। फिर ऐसे पांच रोगों के नाम लिखिए, अठारहवां प्रश्न या उन्नीसवां प्रश्न ये है, ऐसे पांच रोगों के नाम लिखिए जिनके निवारण के लिए वैक्सीन लगाए जाते हैं, जिनके निवारण के लिए वैक्सीन लगाए जाते हैं या जिन रोगों से बचने के लिए हमें वैक्सीन लगाए जाते हैं ना, उन पांच रोगों के आपको नाम लिखना है। पांचों रोग जो है उनके बारे में आपको बताना है। फिर अगला प्रश्न क्या है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण से आप क्या समझते हैं, नाइट्रोजन स्थिरीकरण क्या होता है, ये भी आप लोग याद करके लाएं। ये प्रश्न बढ़िया है, प्रत्येक बार आप लोगों से पूछा जा सकता है, टेस्ट में भी पूछा जा सकता है, वार्षिक एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, अर्धवार्षिक में भी पूछा जा सकता है और कोई कंपटीशन में भी ये पूछा जा सकता है। फिर बीसवां प्रश्न बहुत बढ़िया, बीसवां प्रश्न ये है, राइजोबियम क्या है, राइजोबियम क्या है पहली बात। फिर राइबोजियम कहाँ रहता है दूसरी बात। फिर इसके घर को क्या कहते हैं तीसरी बात। फिर यह क्या कार्य करता है चौथी बात। इस बीस प्रश्न में बीसवें नंबर का प्रश्न जो है या इक्कीसवें नंबर का प्रश्न जो है उसमें चार बातें बतानी ज़रूरी है। राइजोबियम क्या है, ठीक है, ये कहाँ रहता है और इसके घर को क्या कहते हैं और ये क्या काम करता है। फिर इक्कीसवां प्रश्न क्या है भाई, मलेरिया रोग का वाहक का नाम लिखिए। मलेरिया रोग है उसका वाहक कौन सा है, मलेरिया रोग जो है उसका वाहक कौन सा है, मलेरिया रोग का कारण क्या है, मलेरिया परजीवी का नाम क्या है और कौन सी मछली मच्छर के लार्वे को खाती है। ये जो प्रश्न सारे हैं ना, ये आपको 21, 22, 23, 24 जो प्रश्न बना करके बन करके आए हैं। मलेरिया रोग के वाहक का नाम लिखिए, इक्कीसवें नंबर का प्रश्न। मलेरिया रोग का कौन सा सूक्ष्म जीव है, सूक्ष्म जीव का नाम लिखना है, बाईसवें नंबर का प्रश्न है। मलेरिया परजीवी किस संघ का प्राणी है, तेईसवें नंबर का प्रश्न है। और कौन सी मछली मच्छर के लार्वा को खाती है, ये चौबीसवें नंबर का प्रश्न है। और पच्चीसवें नंबर का प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित रोगों के सूक्ष्म जीवों का के नाम लिखिए भाई, कौन सा रोग कौन से सूक्ष्म जीवों के कारण होता है, पूछ लेंगे। क्षय रोग किस सूक्ष्म जीव के कारण होता है, क्षय रोग कौन से सूक्ष्म जीव के कारण होता है, खसरा किसके कारण होता है, चिकन पॉक्स किसके कारण होता है, चिकन पॉक्स है ये भाई। फिर पोलियो किसके कारण होता है, हैजा किसके कारण होता है, टाइफाइड किसके कारण होता है, हेपेटाइटिस ए किसके कारण होता है, मलेरिया किसके कारण होता है, नींबू का कैंकर रोग किसके कारण होता है, गेहूं का रस्ट रोग रोड़ी किसके कारण होता है, भिंडी का पीत शिरा रोग किसके कारण होता है, एंथ्रेक्स रोग किसके कारण होता है और कोरोना रोग किसके कारण होता है। ये सारी डिजीज जो है इसका सूक्ष्म जीवों का नाम आप लोगों को लिखना है। तो आप ये सारे प्रश्न ध्यान से देख लेंगे भाई कौन कौन से प्रश्न जो है आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। तो देखिए ये सारे प्रश्न आप लोग करके लाएंगे। बेसलाइन टेस्ट फर्स्ट और सेकंड चैप्टर के महत्वपूर्ण प्रश्न आप लोगों को बताए हैं। क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और कुछ प्रश्न आप लोगों को नहीं आए तो कमेंट्स बॉक्स में लिख देना। अगली क्लास में हम इन सारे प्रश्नों के उत्तर भी आप लोगों को बताएंगे, ठीक है। ओके, थैंक यू, धन्यवाद। पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें, ठीक है। Thank you.